Hello friends, Ranjeeta's kitchen में आप सभी का स्वागत है। मैं आज आपसे शेयर करने जा रही हूँ इमली और खजूर की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी। इसे हम एक बार बनाकर कुछ महीनों के लिए स्टोर कर सकते हैं और जब भी घर पर समोसे, चाट, दही बड़े या फिर गोलगप्पे किसी भी चीज़ में आप इसका यूज कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसे बनाने का तरीका। अगर यह आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए हम लेंगे सबसे पहले 1 लीटर पानी और फिर उसमें हम 200 ग्राम इमली, 200 ग्राम खजूर और 200 ग्राम गुड़ को डालकर हम 3 से 4 घंटे के लिए भिगोकर रख देंगे। अच्छी तरह से मिलाकर इसे हम 4 घंटे के लिए भिगोकर रख देंगे। 4 घंटे बाद इसे हम हाथों से मसल मसल कर इसके सारे बीज, रेशे इन सबको हटा लेंगे। अगर यह थोड़ा गाढ़ा हो तो इसमें आप पानी भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसे छन्नी से भी छान लें। बस इसे इस तरह से कर लेना है। अब हम एक कढ़ाई में लेंगे थोड़ा सा तेल और फिर उसमें डाल देंगे गुड़, इमली और खजूर के मिश्रण को और इसे हम लगातार चलाते हुए 15 से 20 मिनट तक पकाएंगे। थोड़ी देर पकने के बाद अब हम इसमें डालेंगे मसाले। मसालों में हम डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, नमक, सौंठ पाउडर, थोड़ा सा Garam masala और kala namak। इन सबको डालकर हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे लगातार चलाते हुए 20 से 25 मिनट तक पकाएंगे। 20-25 मिनट बाद यह इस तरह से तैयार हो जाएगा। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। बस यह खट्टी मीठी चटनी बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.